इस दिमाग चक्रा देने वाली कहाने की शिरुवात होती है सोफिया नाम की एक लीडी को दिखाते हुए जो कि एक अंजान शेहर के अंदर आकर एक अपार्टमेंट ओन करती है यह अपार्टमेंट तो शेहर से काफी ज़ादा दूरी पर था और फॉरेस्ट के एकदम बीचो बीच होता है यहाँ पर सोफिया का बिहेवियर बहुत ही अजीब लग रहा था जैसे कि वो यहाँ पर कुछ इंपोर्टन्ट मिशन के लिए आई है सोफिया तो अब अपने उस नए अपार्टमेंट को ओन करके सारे प्रॉपर्टी पेपर्स इकठा करती है और सीधा वहाँ से जोसिफ नाम की एक आदमी से मिलने चली जाती है जोसिफ यहाँ पर तंत्र मंत्र विद्या करने वाला एक हकीम था जो कि लोगों के छोटी मोटी चीजे सॉल किया करता सोफिया ने जोसिफ को सारी बाते बताई और उसका नया अपार्टमेंट एग्जामीन करने के लिए कहा क्योंकि उसे जोसिफ से एक बहुत डार्क रिच्वल परफॉर्म कराना था जो उसका एक important काम करेगा जोसिफ को काफी पैसे देने के बाद वो मना नहीं कर पाता और अब वो सोफिया के घर पर आकर सारी चीजे देखने लगता है यहाँ पर हमें पता चलाओ कि सोफिया ने जोसिफ को काफी पैसे दिये हैं एक रिच्वल परफॉर्म करने के लिए ये रिच्वल डार्क बुक नाम की एक किताब में मौझूद होता है जिसे कि कोई भी अपने गार्डियन इंजल को बुला सकता था यानि कि सोफिया जोसिफ की मदद से इन सारे रिच्वल को परफॉर्म करेगी और अपने गार्डियन इंजल को बुलाएगी इस रिच्वल के लिए वो बहुत पहले से प्रिपेर कर रही होती है अगर उन लोगों ने एक बार रिच्वल स्टार्ट कर दिया तो सोफिया को कुछ प्रिकॉसिंस भरतने होंगे जैसे कि सोफिया का डाइट प्लैन एकड़म कॉंस्टेंट होना चाहिए और उसे कुछ समय तक सेक्शुल प्लैजर नहीं होने चाहिए साथी साथ सोफिया कितना पानी पिएगी और किस से बात करेगी ये सब भी डिसाइड़ था जोसिप तो सिर्फ कुछ पैसो के लिए ये सारी चीजे कर रहा था लेकिन उसे पता होता है कि ये रिच्वल कितना खतरनाक है इसमें कई महीनों का समय लगता था जिसमें कि सारी विद्धी कम्प्रीट करने के बाद गाडियन इंजल आएगा और उससे कोई भी विश मांगने पर वो उसे पूरा कर देगा जॉसिप तो यहाँ पर सूफिया से एक बार पूछ लेता है कि आखिर तुम ये सारी रिच्वल क्यों कर रही हो सूफिया ने थोड़ा सोचते वे कहा कि मैं अपने प्यार को पाने के लिए कर रही हूँ जॉसिप समझ गया था कि सूफिया मुझसे कुछ छुपा रही है इसलिए वो कहने लगा कि मैं ये विदी नहीं कर सकता जब तक तुम मुझे सचा ही न बता दो तब जाकर सूफिया उसे एक रियालिटी बताती है कि कई साल पहले उसका एक साथ साल का बच्चा किड्नैटिंग में मारा गया था इसलिए वो गाडियन इंजल के सारे विदियो को पूरा करके उनसे अपने बेटे को वापस मांगना चाती है अब यहाँ पर हमें एक मा का प्यार दिखाई दे रहा था साथ साल की मरी वी बच्चे के लिए इसलिए जोसेप भी सूफिया का साथ देने से रोक नहीं पा रहा था दोनों मिलकर किताब में जिस तरीके से स्टेप्स लिखे गए थे उससे फॉलो करने लगे अब हमें यहाँ पर सूफिया दिखाई गई जो की सूपर मार्केट में जाकर विधियो की सामान लेकर आ रही थी वहाँ पर बहुत सारे सामान मौजूद थे जो की इंपॉरे महीनों तक उसे जगर पर सूफिया की एक छोटी बहन विक्टोरिया मिल गई थी विक्टोरिया सूफिया को मना कर रही होती है क्योंकि उसे भी अंदाजा हो गया था कि सूफिया किन बुरी रहो पर चल रही है पर विक्टोरिया के बहुत समझाने के बावजूद भी सूफिया उसकी बात नहीं मानती और इसे यहाँ से जाने के लिए कहती है विक्टोरिया अब उन सारे सामान को लेकर सीधा अपने घर पर आ गई जिससे कि जोसेफ आगे का प्लान बता रहा था कि उन्हें रिच्वल किस तरीके से स्टार्ट करना है साथे साथ रात के समय जोसेफ यहाँ पर सोफिया को वान करता है कि इस पूरे विदी के अंदर कई महीने लगेंगे और इतने डिउरेशन में वो घर से बाहर नहीं निकल सकते जितने बिदीन उन्हें रिच्वल करना होगा उसमें सोफिया बिल्कुल भी जूट नहीं बोल सकती क्योंकि ऐसा करने पर वो विदी बीच में ही तूट सकती है इस पूरे डिउरेशन में सोफिया को काफी डिस्टरबेंस भी जहनने पड़ेंगे उसे कोई फिजिकल टॉचर भी करने की कोशिश करेगा लेकिन सोफिया को हिम्मत नहीं आरनी है और उस रिच्वल को कम्प्लीट करना है तब जाकर ही गार्डियन इंजल उसके सामने आकर उसकी विश्पूरी करेगा सोफिया सब कुछ समझ गई थी और वो मेंटली प्रिपैर होने लग जाती है कि वो इसे कम्प्लीट करके ही रहेगी कल के दिन से ही वो रिच्वल को स्टार्ट करने वाले थे एक बार ये चीज़े स्टार्ट हो गई तो बैक आउट नहीं किया जा सकता जोसेफ ने तो सोफिया को ये भी बताया कि उसने ऐसा रिच्वल तीन बार ट्राय किया है लेकिन वो उनमें से सिर्फ दो ही बार कामयाब हो पाया था सोफिया जोसेफ दौरा बताई गई सारी बाते समझ जाती है क्योंकि ये सारी चीज़े उसके लिए काफी important थी उसे किसी भी आहलत में अपने guardian angel को खुश करके इस दुनिया में बुलाना है और उनसे अपनी सबसे best wish पूरी करनी है जिससे उसका बेटा वापस आ जाएगा अगले दन होने पर जॉसेफ अप white line की मदद से घर के चारों तरफ एक circle बनाने लगा ये एक holy circle होता है जिसमें की ritual complete होने से पहले वो यहां से बाहर नहीं निकल सकते जॉसेफ ने तो यहां सोफिया को सारे खाने के सामान एकठा करने के लिए कहा और उसे एक जहरीला mushroom अपने पास रखने के लिए बोल दिया सोफिया question करने लगी कि आखिरकार ये क्यों कर रहे हो लेगिन जॉसेफ यहां पर बहुत ही ज़्यादा गुस्ता हो जाता है सोफिया के उपर और जैसी वीदी में लिखे गए हैं वैसा ही follow करने के लिए कहता है सोफिया नहीं समझ पा रही थी कि जॉसेफ की behavior में अचानक changes कैसे आ गए लेगिन जॉसेफ को यह सारी विदियाँ पता थी इसलिए वो जैसा जैसा बोलता जाता सोफिया करने लगती हमें तो आप कमरे के अंदर दिखाया गया कि जॉसेफ ने अजीब तरीके के कपड़े पैने हैं और उसने जमीन पर 5 circles बना के सुफिया को एक सरकल के अंदर बिठाया है यह सारी चीजे dark ritual का एक part था जिससे के वो समन करके धीरे धीरे अपने guardian angel को बुलाने की कोशिश करेंगे हर एक सरकल का अलग-अलग मतलब हुआ करता था जैसे कि उनमें से एक बड़ा सा सरकल डिक्टेट करता है उस boundary को जो इस घर के पूरे चारो तरफ एक दिवार बनाता था जो invisible होती थी और यह इसलिए होता है क्योंकि जब वो अपने guardian angel को इस दुनिया में बुलाएंगे तो उसके साथ कई सारी बुरी आत्माई भी आती थी और जो भी हो जाए उन्हें इस घर से बाहर नहीं जाने देना है नहीं तो वो हमारी दुनिया में भी जाकर काफी ज़्यादा तबाई मचा सकती है वैसे ही एक दूसरा circle होता है जो कि fire को dictate करता था यानि कि ये बुरी आत्माई के powers को बहुत ही ज़्यादा suppress कर देता ऐसे ही हर एक circle के मतलब हुआ करते और उनमें से एक circle के अंदर उन्हें guardian angel को बुलाना होगा जो कई महीनों की कड़ी तपस्या के बाद ही हो सकता था धीरे धीरे समय बिता चला गया और वो अपने ritual के उपर focus करने लगी यहाँ जोसेप ने सारी विदियां तो follow की थी लेकिन उस हिसाब से result नहीं मिल ले होते क्योंकि उन्हें पता होता है कि इतनी जल्दी कुछ नहीं होने वाला उन्हें अपना ध्यान पूरी तरीके से एक जग़ पर केंदरित करना होगा जब तक guardian angel खुश नहीं हो जाते अब यहाँ पर तो हमें इन सारी चीजों का असर सोफिया के उपर दिखाई देने लगा क्योंकि वो mentally torture होने लगी थी एक जग़ा पर ritual follow करते हुए कुछ दिनों बात तो अचानक एक चुडिया आकर उनके खिड़के से टकरा के मर जाती है जॉसेफ ने बताया कि ये ज़रूर इस ritual के कारण हो रहा है पर सोफिया को पता नहीं क्यों इन बातों पर विश्वास नहीं हो रहा था फिर भी वो जॉसेफ दौरा बताई गई सारी चीजों को follow करती है अब यहाँ पर इसी तरीचे से उस ritual को follow करते हुए कई दिन बीच चुके थे लेकिन अभी भी उन दोनों को कोई भी result नहीं मिला होता और साथ ही साथ इसका भी कोई सबूत नहीं होता है कि कोई guardian angel उनकी तरफ आने की कोशिश भी कर रहा है जॉसेफ ने तो सोफिया को ये कहा कि तुम्हें forgiveness का ritual परफॉर्म करना होगा लेकिन सोफिया मना कर रही थी कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं forgiveness का ritual कभी परफॉर्म नहीं करूंगी दरसल ये एक ritual का part था जिसके अंदर सोफिया को किसी इनसान का blood पीना होगा और इससे ही वो अपने आगे आने वाले rituals में guardian angel को खुश कर पाएगी जॉसेफ ने तो सोफिया को blackmail करना start कर दिया कि अगर तुम ऐसा नहीं करोगी तो तुम उनसे wish नहीं मांग पाओगी इसलिए अब सोफिया बहुत बार माना करने के बावजूद उस blood को पी लेती है जो कि जॉसेफ ने अपने body से निकाला था क्योंकि इस घर के अंदर उन दोनों के अलावा और कोई भी नहीं होता सोफिया तो उसे पी लेती है पूरी तरीके से और उसी मुमेंट की बाद से सोफिया को घर के अंदर किसी के और होने का एसास होने लगा उसे ऐसा लगता कि कोई उसका पीछा कर रहा है और कोई ऐसास साया है जो उसे हर वक्त नजर रख रहा है सोफिया ये फिगर आउट नहीं कर पाती कि आखिर ये अच्छा है या फिर बुरा क्योंकि जितना उसने सुना था कि गार्डियन इंजल अच्छे ही होते हैं लेकिन जोसेफ ने जिस तरीके से बताया था कि वो पोर्टल उपन होने पर जब गार्डियन इंजल यहां पर आएंगे तो उनके साथ कुछ बुरी शक्तियां भी आती थी और ये बुरी शक्तियां बिलकुल भी अच्छी नहीं होती हैं वो चाहे तो सोफिया पर अटैक कर सकते थे और उसे पॉसेज भी कर सकते थे फिर भी उसे कुछ अंदाजा नहीं होता और वो रिच्वल को कम्प्लीट करते गई अब यहां पूरे महीने बीतने के बाद जोसेफ पता नहीं क्यों सोफिया की तरफ अट्रैक्ट होने लगा था उसे जान बुचकर सोफिया की क्लोज आना था इसलिए वो कहने लगा कि मुझे तुमारे साथ सेक्चुली इंटिमेंट होना पड़ेगा क्योंकि यह रिच्वल का एक पार्ट है सोफिया एक समय पर सूचती है कि ऐसा कैसे हो सकता है लेकिन जोसेफ ने उसे इस तरीके से मैनिपलीट कर दिया था कि सोफिया को ऐसा करना ही पड़ा लेकिन फिर बाद में वो सब कुछ समझ जाती है कि यह जोसेफ की एक ट्रिक थी उसे जोसेफ पर काफी गुस्सा आ रहा था इसलिए उसने सुबह के नास्ते में जोसेफ के खानी में थोड़ी सी पौटी मिला दी थी दोनों के अंदर एक दुसरे के लिए काफी गुस्से वाली भावना जागने लगी थी पर उस घर के अंदर वही दोनों थे इसलिए इस रिच्वल मिलकर ही उन्हें करना पड़ता था यहाँ पर जोसेफ बार बार सोचता है कि आखिरकार सोफिया ने वादा किया था कि वो सब कुछ प्रॉपर कहेगी लेकिन फिर वो फॉर्गिल्स वाले रिच्वल को करने से क्यों मना कर रही थी जोसेफ समझ गया कि वो जरूर मुझसे कुछ छुपा रही है वो तो तुरंती सोफिया को गला पकड़ लेता है और उससे सच्चाई पूछता है कि तुम उससे क्या छुपा रही हो अंत में जाकर सोफिया को सब बताना ही पड़ा कि आखिरकार सच क्या है दरसल बात ये थी कि सोफिया गाडियन इंजल को बला कर अपने मरेवे बेटे को वापस नहीं पाना चाहती थी बल्के वो तो उन सारे कातिलो और किड्नैपर से बदला लेना चाहती थी जिसने की उनके बेटे को मारा था जॉसेफ को जब ये पता चला तो वो कहता है कि तुमने जूट बोलकर इस रसन को तोड़ दिया है तुम पूरी तरीके से इंप्योर हो चुकी हो इसलिए तुम आगे कंटीनियो नहीं कर सकती सबसे पहले तुमें प्योर होना पड़ेगा सोफिया नहीं समझ पाती कि आखिर ये चीजे कैसे होंगी इसलिए जब सोफिया सो रही होती है तो जॉसेफ सीधा उसके कमरे में आता है और उसे उठाते वे एक बाट टप की तरफ लिकर चला जाता है जॉसेफ ने सीधा सोफिया को उसके अंदर डुबा दिया और उसे मारने की कोशिच की बलकि ये तो प्योर करने का एक दूसरा तरीका था जब यहाँ सोफिया की सांसे रुक जाती है तो जॉसेफ ने उससे बाहर निकाला और CPR देखर सोफिया को वापस से रिवाइव कर दिया यहां से अब सोफिया जिसमें की सबसे पहले जूट कहा था वो प्यूर हो चुकी है और आगे चलके वो रिचुल को कंटीनियो कर सकती है पर अब जॉसेफ की यह हरकत सोफिया को बिलकुल अच्छी नहीं लग रही थी उसे तो काफी गुसा आता है और वो जॉसेफ को सीधा धक्का देकर पीछे गिरा देती है बतकिस्मती से वहाँ पर एक नुकिला चाको रखा हुआ था जो सीधा जॉसेफ के पेट में जाकर लग जाता है जॉसेफ काफी जादा गायल हो गया और इसलिए सोफिया उसके घावों पर बैंडिट लगाकर अच्छी तरीके से खयाल रखती है हाला कि गलती उसके वज़े से हुई थी पर उसके अंदर जरा भी गिल्ट नहीं होता अब अगले दिन से वो रिचुल कम्प्लीट भी करती और उस फॉर्गिनेस वाले विदी को भी आगे बढ़ाती वो हर दिन जॉसेफ का बलड पीती और उसी कुछ अजीब से विजिल्स भी आने लगते यहाँ सोफिया के साथ घर के अंदर कुछ अजीब सी चीजे होने लगी थी उस सामने की तरफ किसी साह को इमेजिन करती जो कि उससे बात करने की कोशिश कर रहा है उस मोमेंट के बाद सोफिया बिलीव करने लगी थी डार्क मैजिक और नैचुरल सक्तियों के अंदर जो कि वो शुरुआत में नहीं करती थी उसे लगने लगा था कि अब वो रिच्वल के काफी क्लोस पहुँच चुकी है और उसके गार्डियन इंजल आकर उसकी सारी विशेस पूरी कर देंगे सोफिय को तो घर के अंदर से कुछ आवाजे भी आने लगी होती हैं जिससे कि हम समझ गए कि कुछ डिमन्स घर के अंदर आ चुके हैं यानि कि वो पोर्टल जो कि कार्डियन इंजल के लिए उपन होने वाला था उसे पहले ही डिमन्स ने उपन करकि यहाँ पर एक्वायर कर लिया है सूफिया पता नहीं कि वो बहुत ही ज़्यादा खुश रहने लगी थी जैसे कि उसे लगने लगा कि गार्डियन इंजल आने वाले हैं यहां जॉसेफ के पेट में जो चाकु से वार हुआ था वो इन्फेक्शनस हो गया था उसका प्रॉपर इलाज ना होने के कारण अब धीरे धीरे उसकी तबित खराब होने लगी और एक समय ऐसा भी आता है जब जॉसेफ सोते सोते ही मारा गया यहां सुफिया ज़्यादा डरती नहीं क्योंकि अब उसने डिसाइट किया कि वो आगे आने वाले रिच्वेल्स खुदी पफॉर्म करेगी जॉसेफ के जाने के बाद सुफिया उसके सारे बुक्स को पढ़ने स्टार्ट करती है लेकिन पता चला कि उस बुक्स को पूरी तरीके से क्रॉस कर दिया गया है जिससे कि वो नॉर्मल तरीके से उसमें कुछ पढ़ी नहीं पाती और अब इन सारी वीडियो को ना समझने के कारण वो आगे कंटीनु नहीं कर पा रही थी सोफिया तो जब एक कमरे के अंदर बैठी वी होती है तो उससे अचानक कुछ डीमन्स दिखाई दिये ये डीमन्स बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लग रहे थे और काफी डराओनी आवाजे करते हैं वो बिल्कुल भी इन सारी चीजों में नहीं फसना चाती थी इसलिए सोफिया ट्राय करती है कि वो घर से बाहर निकल जाए उसने लाइन को क्रॉस भी कर लिया था जो इस विदी के एकदम अगेंस्ट होता है पर सोफिया जब अपने कार को जाकर चालू करती है तो वो कार का इंजिन चालू नहीं हो रहा था सोफिया अब सीधा घर के अंदर जाकर एक जग़ पर बैट जाती है पर धीरे धीरे अब लग रहा था कि उसके पास कोई आ रहा है वो कोई और नहीं बलकि खतरनाक डीमन्स थे जो पूटल की मदद से यहाँ पर आ चुके हैं उन सभी डीमन्स को देखकर सोफिया काफी डर गई और वहाँ से भागने लगी पर वो सभी अपनी काली ताकतों की मदद से सोफिया को पकड़ लेते हैं और उसे खीचते हुए सीधा बेस्मेंट की तरफ लेकर जाते हैं उन्होंने तो सोफिया की बौडि पर डैमेज देना भी स्टार्ट कर दिया था जैसे कि डीमन्स को इन सारी चीजों से मजा आ रहा हो सोफिया चिला रही थी लेकिन वहाँ पर उसकी मदद करने वाला कोई भी नहीं था डीमन्स ने तो सोफिया की उंगलियां भी काट दी जिससे उससे काफी पेन होता है पर कुछ समय के अंदरी अंदर अच्छानक बेस्मेंट के बाहर से कोई रोष्णी उनकी तरफ बढ़ने लगी ये रोष्णी इतनी जादा तेज होती है कि वहाँ मौझूद जितनी भी डीमन्स थे वो वहाँ से तुरंत ही भाग जाते हैं सोफिया जूकि बहुत ठक गई थी और उसके बॉड़ी में ज़रा भी इम्मत नहीं होती वो उस रोष्णी का पीछा करते हुए बाहर की तरफ आ जाती है तब जाकर सोफिया ने देखा कि एक सरकल के अंदर उसका गाडियन इंजल आया है वो गाडियन इंजल बहुत ही ज़्यादा बड़ा और ताकतवर दिखाई दे रहा था जिसने की कुछ अजीब तरीके का आर्मर पहना होता है यहाँ पर उस गाडियन इंजल को ब्यूटिफुल कहना कम नहीं होगा क्योंकि वो काफी अठ्था दिख रहा था और अब सोफिया कहती है कि मुझे कोई भी बदला नहीं चाहिए मैं फॉर्गे उनेस को एकसेप करती हूँ और अपने बेटे के आत्मा के लिए शांती मांगती हूँ वो गाडियन इंजल सब कुछ समझ चुका था और अब वो कुछ अजीब तरीके की लैंगवेज में बोलने लगा सोफिया उसे समझ नहीं पा रही थी लेकिन देखकर ऐसा ही लग रहा था कि गाडियन इंजल सोफिया के विशेस को ग्रांट कर रहा है एक बहुत ही तेज रोशनी के बाद उस गाडियन इंजल को दिखाते विश सब कुछ नॉर्मल हो जाता है सोफिया ने ये रिच्वल कम्प्लीट कर लिया था और अब तो उस घर में से सारे डीमन्स भी जा चुके थे यानि कि उसने रिच्वल कम्प्लीट कर लिया है अब हमें सोफिया दिखाई गई जिस जॉसेफ की डेट बॉड़ी को पानी में लेकर जाती है ताकि उससे कहीं छुपा दे क्योंकि वो नहीं चाती थी कि इस मर्डर का इल्जाम उसके उपर आ जाए सोफिया को जो चाहिए था वो मिल गया उसने ना तो कोई रिवेंज मांगा था और ना ही अपने बेटे को वापस जिन्दा करने की कोई विश क्योंकि मरे हुए इंसानों को जिन्दा करना नीचर के खिलाफ होता है जरूर उसकी वज़े से टाइम लाइन में कुछ गड़बड़ी हो जाती इसलिए गार्डिन इंजल ने भी उसके दिमाग को मैनिपलेट किया और वो विश मांगने से इनकार कर दिया सूफिया को यहाँ पर बहुत ज़्यादा खुशी होती है क्योंकि उसने अपने बेटे को न्याय दिलाने के लिए बहुत कोशिश की पर हपसोस उसे वो रिजल्ट नहीं मिला जो वो चाती थी वो तो अब उस घर से निकलती है और कार के इंदर बैटकर शहर की तरफ जानी लगती है और हमारी कहानी इसी तरीके से यहीं पर खत्म हो गई सो यह वैस आपको यह स्टोरी कैसी लगी कमेंट सक्चन में बताना भूलना मत और अगर आपको मेरा एक्स्पनेशन एक पुसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एं चानल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना मिलते हैं इसी तरीकी की मज़दार वीडियो में तब तक के लिए बबाब